Hello students, today we will start with the poem Topsy-Turvy Land of Unit 7. Now, Topsy-Turvy Land, Topsy-Turvy Land का मतलब क्या है? उल्टे-पुल्टे जमीन, Land means Zमीन. Now, have you ever thrown your school bag on your bed? कि क्या आपने कभी throw means फैका है अपना school bag bed के उपर? Have you ever left your shoes? कि क्या अपने अपने shoes छोड़े हैं and socks here and there? कि shoes and socks इधर उधर फैक दिये हूँ? Have you ever played with your ball in your room? कि क्या आपने कभी अपने room के अदर ball से खेला है? Does your room sometimes look like this? क्या आपका room इस तरह दिखाई देता है कि school bag आपने फैका हुआ है, shoes and socks इधर उधर पड़े हैं और आप room के अंदर ball खेल रहे हो और सारा सामान messy way में पड़ा है, बिखरा पड़ा है. Now, read about one such upside down. Upside down again means, उल्टी पुल्टी जमीन. The people walk upon their heads. कि अब इस उल्टी पुल्टी जमीन में क्या होता है? कि people जो है, walk कर रहे हैं on their heads. कि अपने सिर्के बल चर रहे हैं. जैसे कि अब यहां दिखा रख है कि सिर्के बल जो हैं चर रहे हैं. क्योंकि यह उल्टी पुल्टी जमीन है, तो सारे काम ही जो है, यहां उल्टे पुल्टे हो रहे हैं. तो वो अपने सिर्के बल चर रहा है. The sea is made of sand. कि जो sea है, पानी नहीं है, यह sea के अंदर. बलकि क्या है, sand means read. The children go to school by night. Children जो है, वहाँ पे रात को school जाते हैं. दिन में नहीं जाते हैं, रात को जाते हैं in topsy-towby land. उल्टी पुल्टी लैंड पे. एक जगह ऐसी है, जहां पे सिर्के बल चलते हैं, समुन्दर मेरेथ हैं. और school रात को जाते हैं, बच्चे. The front door step is at the back. और जो front door है, हमारा जैसे front में ही होता है, वो आपका कहा है, back side है. You are walking when you stand. और जब आप खड़े हो, it means you are walking. You wear your hat upon your feet. कि आप अपने hat कहां पे पहन रहे हो, सिर्के नहीं पहन रहे हैं, बलकि पैरों पे पहन रहे हो. क्योंकि आप सिर्के बल तो चर रहे हो, तो आपके पैर उपर हो जाएंगे, तो आप hat उसी में पहन रहे हो. In topsy-tubby land. And buses on the sea you will meet. कि और buses on the sea, कि समुंदर में क्या है, आपकी buses चर रहे हैं, ना कि boards चर रहे हैं. While pleasure boards are planned to travel up and down the streets. और जो pleasure boards हैं, जिसमें आप बैठके enjoy करते हो, वो आपकी कहां पे चर रहे हैं, streets में चर रहे हैं. अब buses जो streets पे चर रहे हैं, वो sea यानि समुंदर में चर रहे हैं. और boards जो आपकी वहाँ चर रहे हैं, वो streets में चर रहे हैं. Of topsy-tubby land. You pay for what you never get. और आप किस चीज के लिए पे कर रहे हो वहाँ पे, जो आपने कभी खरीदा ही नहीं. जैसे हम जो चीजे खरीदते हैं, हम उनी के लिए पे करते हैं. But in topsy-tubby land, they are paying for what you never get. जो उन्होंने नहीं खरीदा, जो उन्होंने नहीं मिला, they are paying for that. I think it must be grand. और ये तो मतलब मेरे हिसाब से, I think it is grand for when you go, you are coming back. और जब आप मतलब you are, you go, जब आप जा रहे हो, तो it means you are coming back. मतलब आप वापिस आ रहे हो in topsy-tubby land. तो topsy-tubby land में ये सब काम जो है, उल्टे-पुल्टे हो रहे हैं, सिर के बर्च चलते हैं, सी में सैंड है, और यहाँ पे रे नाइट को स्कूल जाते हैं, सब काम जो है, उल्टे-पुल्टे हो रहे हैं. Thank you.